Hello everyone, good evening all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। एक बार जल्दी से क्लास को ज्वाइन कर लीजिए फटाफट से। चलिए एक बार जल्दी से सभी लोग क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, फटाफट से क्लास को शेयर कर दीजिए। बहुत ही शानदार, बहुत ही जानदार रहेगा आज का अपना ये सेशन, ये सत्र भी। इस बात की गारंटी, इस बात का प्रॉमिस, इस बात की मैं पूरी की पूरी आपको सौ प्रतिशत श्योरिटी दे सकता हूं कि भाई इससे बेहतर आपने नहीं पढ़ा होगा, इससे बेहतर आपने चीजों को नहीं समझा होगा जितना आप यहाँ पर समझ पाएंगे। क्योंकि हम चाहते हैं कि विद्यार्थी का एग्जाम क्वालिफाई हो, ना कि वो दर बदर भटकता रहे, वो यहाँ से वहां, वहां से यहाँ ऐसे भटकता रहे, ये नहीं चाहते हैं हम। हम चाहते हैं कि एग्जाम क्वालिफाई हो, वो जाए पेपर देने, पेपर देकर जब वो एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर निकले ना तो खुशी खुशी निकले और हमें ब्लेसिंग्स दे, हमें अपने दुआएं दे और बोले सर आपने पढ़ाया था, मेरे एग्जाम में आया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। ना कि वो ऐसे करे अबे क्या पढ़ाया था यार उसने, क्यों पढ़ गया मैं उससे, ऐसा ना हो सर। तो मेरा हमेशा यही रहता है, मेरा जीवन का हमेशा यही लक्ष्य रहा है भाई कि चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, मगर एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए, एग्जाम में सिलेक्शन होना चाहिए विद्यार्थी का। और मैं आज भी यही कहता हूँ, आज भी यही प्रॉमिस है, कल भी यही वादा रहेगा कि मैं आपको ऐसे पढ़ाऊंगा कि आपके एग्जाम को क्वालिफाई करने में आपको मदद जरूर मिलेगी, ठीक है। चाहे वो आपका SSC CHSL का एग्जाम हो, चाहे सीजीएल का एग्जाम हो, चाहे एमटीएस का एग्जाम हो, चाहे कोई भी अन्य एग्जाम क्यों ना हो, मैं सौ प्रतिशत अपना देने में बिलीव करता हूं। मुझे नहीं पता विद्यार्थी कितने प्रतिशत देना चाहता है, वो सौ प्रतिशत, दो सौ प्रतिशत, तीन सौ प्रतिशत, जितने प्रतिशत देना चाहता हो दे, मगर मैं मेरा सौ प्रतिशत जरूर देता हूं हर किसी एग्जाम में। जो भी जिम्मेदारी आज तक मुझे दी गई है, चाहे मेरे माँ बाप ने मुझे कोई जिम्मेदारी दी हो, चाहे मैं किसी के साथ हूं उन्होंने मुझे कोई जिम्मेदारी दी हो, मगर मैंने मेरी जिम्मेदारी, चाहे वो दोस्ती रही हो, मैंने मेरी जिम्मेदारी हमेशा पूरी निभाई है। आप मेरे जानने वाले किसी भी दोस्त से, मित्र से, साथी से, सहपाठी से, स्कूल फ्रेंड से पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। बहुत बहुत स्वागत है। I am back Chetan sir, mister perfect, बहुत बहुत स्वागत है सर। पीडीएफ मैंने शेयर करवा दिया था, कल ही करवा दिया था, ठीक है। शुक्ला जी पीडीएफ आपको मिल गई है। मिस्टर परफेक्ट, साक्षी जी बहुत बहुत स्वागत है। शुभम जी, पिंकी कुमारी जी, क्लास को एक बार जल्दी से शेयर कीजिए फटाफट से। नाज खान जी, अनिष्का शर्मा जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का, ठीक है। स्टार्ट करते हैं olympics गेम्स एंड इंडिया के बारे में, ओलंपिक और भारत के बारे में। मैं कोशिश करूंगा एक एक टॉपिक आपको ऐसे ही पढ़ाऊं ताकि याद हो जाए यार। अब मौका मिल गया है थ्योरी पढ़ाने का तो मैं पढ़ा डालूंगा भाई, ठीक है। चलिए सर, ये अल्फा बैच का बहुत जबरदस्त बेनिफिट है भाई। अगर आप अल्फा बैच में आओगे आपको खुद समझ आएगा कि यार कितना उम्दा पढ़ाते हैं टीचर्स। सर पहला पन्ना खुलते ही आपकी स्क्रीन पर आ गया है टेस्ट, टेस्ट ले रहा हूं भाई, ठीक है। आप बोलोगे यार आप तो थ्योरी पढ़ाने वाले थे, सर कल जितना पढ़ाया था ना उसका टेस्ट ले रहा हूं कंप्लीट, ठीक है।
कल मैंने जितना पढ़ाया था उसका टेस्ट ले रहा हूं कंप्लीट। कॉपी वॉपी बंद कर दीजिए, फटाफट से कॉपी बंद कीजिए, कॉपी को क्लोज कर दीजिए। उम्मीद करूंगा प्रॉपरली नजर आ रहा है। हाँ, शानदार तरीके से नजर आ रहा है। अगर मुझे नजर आ रहा है तो आपको भी नजर आ रहा है। सर कॉपी वॉपी बंद कीजिए, फटाफट से क्लोज कीजिए कॉपीज वॉपीज और टेस्ट देना शुरू कीजिए जल्दी से। एक मिनट भी वेस्ट मत कीजिए, समय को बर्बाद मत कीजिए। समय बहुत कीमती है, समय बहुत बलवान है। जो समय से जीत पाया वही महान है, इसके अलावा कोई महान नहीं है। चलिए पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ गया है। मैं एक सेकंड दूसरा वाला पेज भी निकाल लेता हूं फटाफट, ताकि और शानदार तरीके से आपको नज, नजर प्रॉपर आ रहा है, मैंने चेक कर लिया है, ठीक है। नजर आपको अच्छी तरीके से आ रहा है, मैंने चेक कर लिया है। फटाफट से जवाब देने की कोशिश कीजिए। केवल इंग्लिश में ही सवाल लिखे हुए हैं, हिंदी वाले छात्रों को मुझे नहीं लगता कि यहां पर आवश्यकता होगी हिंदी में लिखे हुए कंटेंट की, क्योंकि कल ही मैंने पूरा का पूरा ये पढ़ाया है। पहला सवाल है, यूरोप किस रंग का नजर आता है झंडे में? पहला सवाल है, यूरोप किस रंग का नजर आता है झंडे में? अफ्रीका किस रंग का नजर आता है झंडे में? America, North America, South America किस झंडे का नजर, किस रंग का नजर आता है सर्कल में? एशिया किस रंग का नजर आता है सर्कल में? ऑस्ट्रेलिया किस रंग का नजर आता है सर्कल में? पहली बार ओलंपिक गेम्स कब करवाए गए? पहली बार एंशियंट भारत में, प्राचीन भारत में ओलंपिक गेम्स कब करवाए गए? पहली बार आधुनिक भारत में नहीं, विश्व में, ठीक है ना, पहली बार आधुनिक विश्व में ओलंपिक गेम कब करवाए गए? पहली बार प्राचीन विश्व में ओलंपिक गेम कब करवाए गए? ओलंपिक गेम जो अठारह सौ छियानवे में हुए वो कौन से स्थान पर हुए, सवाल ये भी है। इसके अलावा किस व्यक्ति को बोला जाता है ओलंपिक गेम्स का जनक, किसे बोला गया है, ठीक है, किसे बोला गया है सर यहाँ पे ओलंपिक गेम्स को ओलंपिक गेम्स क्यों बोलते हैं? पहली बार झंडा कहां पर फहराया गया? पहली बार ओलंपिक गेम्स कब नहीं हुए थे, कब कब नहीं हुए थे ओलंपिक गेम्स? ओलंपिक गेम्स में पहली बार जो महिला ने भाग लिया वो कहां पर लिया? इसके अलावा पहली बार मशाल का इस्तेमाल कहां पर किया गया? इसके साथ साथ सिटीज जहां पे दो बार ओलंपिक गेम्स करवाए गए, सिटी जहां पर तीन बार ओलंपिक गेम करवाए गए, 2024 का ओलंपिक गेम कहां होगा, 2028 का कहां होगा, सिटीज का अर्थ क्या है, एल्टस का अर्थ क्या है और फोर्टस का अर्थ क्या है। पूरा पेपर आपके सामने है, आपकी स्क्रीन पर है। ताबड़तोड़ तरीके से जवाब दीजिए, ताबड़तोड़ तरीके से, फटाफट खुद को सेटिस्फाई कीजिए, अपनी आत्मा को पहले आप सेटिस्फाई कीजिए, अपनी आत्मा को पहले ये बताइए कि मुझे आता है, मुझे याद हो गया। सर ऐसे ही याद करवाऊंगा मैं, ठीक है। याद भी तो होना चाहिए बच्चों को, याद भी नहीं होती हैं चीजें यार, एक दिन क्वेश्चन कराओ अगले दिन भूल जाते हैं। सर यूरोप किस रंग का नजर आता है? नीले रंग का। किस रंग का नजर आता है सर? यूरोप नजर आता है नीले रंग का, ब्लू कलर का। अफ्रीका किस नजर का आता है सर? काले रंग का, ब्लैक रंग का।
अमेरिका किस रंग का नजर आता है सर? लाल रंग का, रेड कलर का। एशिया किस रंग का नजर आता है सर? येलो कलर का, पीले रंग का। ऑस्ट्रेलिया किस रंग का नजर आता है सर? हरे रंग का, ग्रीन कलर का। पहली बार एशियन गेम्स कब करवाए गए सर? पहली बार करवाए गए आठवीं शताब्दी में, एट्थ बीसी में। पहली बार एंशिएंट ओलंपिक कब करवाए गए? 776 बीसी में करवाए गए। अठारह सौ छियानवे वाले ओलंपिक कहाँ हुए थे? एथेंस ग्रीस के अंदर। कहाँ पर हुए थे सर? एथेंस ग्रीस के अंदर करवाए गए थे ये। हाँ, फादर ऑफ ओलंपिक किसे कहा गया है? पेरियर नाम के व्यक्ति को कहा गया है, ठीक है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में, हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में मौजूद है। कहां पर मौजूद है सर? हेडक्वार्टर मौजूद है स्विट्जरलैंड में, और स्विट्जरलैंड में लॉजियाना या फिर ल्यूजियाना नाम के स्थान पर मिलेगा। ओलंपिक गेम्स को ओलंपिक गेम्स क्यों कहते हैं? क्योंकि पहली बार करवाए गए थे ओलंपिया में। जिस स्थान पर करवाए गए थे ओलंपिक गेम्स उस स्थान का नाम ही ओलंपिया था, इसीलिए इसका नाम पड़ गया ओलंपिक्स। ओलंपिक में पहली बार झंडा कब फहराया गया? 1920 में। कहां पर हुए थे? बेल्जियम में। कहां पर हुए थे सर? ये करवाए गए थे अपने बेल्जियम में। ओलंपिक गेम्स कब कब नहीं हुए, कौन कौन से साल में नहीं हुए? 1916 में नहीं हुए, 1940 में नहीं हुए और 1944 में ओलंपिक गेम्स नहीं करवाए गए। पहली महिला खिलाड़ी का नाम क्या था? टेल्स नाम की खिलाड़ी थी, स्विट्जरलैंड से बिलोंग करती थी, ठीक है। और कहाँ पे पार्टिसिपेट किया था? पेरिस ओलंपिक में। साल था 1900, नाइनटीन्थ सेंचुरी में। क्लियर। फर्स्ट टाइम ओलंपिक में फ्लेम का इस्तेमाल हुआ 1928 में एम्स्टर्डम में। कहाँ पर इस्तेमाल हुआ सर? एम्स्टर्डम में इस्तेमाल हुआ पहली बार फ्लेम का, मतलब जो मशाल होती है वो। कौन कौन सी सिटी है जहां पर दो बार करवाए गए हैं सर? ग्रीस में दो बार करवाए गए हैं, ग्रीस में दो बार करवाए गए हैं, पेरिस में दो बार करवाए गए हैं और सर लॉस एंजलिस में दो बार करवाए गए हैं और लॉस एंजलिस में दो बार करवाए गए हैं। ओलंपिक 2024 कहाँ पर थ्राइस करवाए गए हैं? एक बार लंदन में, तीन बार करवाए गए हैं सर लंदन में। इसके साथ साथ 2024 में ओलंपिक कहाँ होंगे? पेरिस में करवाए जाएंगे सर। 2028 में कहाँ करवाए जाएंगे? लॉस एंजलिस में करवाए जाएंगे सर। सिटेस का मतलब क्या होता है सर? सिटेस का मतलब होता है सर यहाँ पे फास्टर, इसका मतलब होता है सर हाइयर, और लास्ट वाले का अर्थ होता है सर स्ट्रॉन्गर। ये मोटो हैं, किसके मोटो हैं सर? ये मोटो हैं अपने ओलंपिक गेम्स के। सर पूरा का पूरा ओलंपिक रिवाइज हो गया सर, पूरा का पूरा ओलंपिक रिवाइज हो गया सर। ऐसे पढ़ेंगे सर, फास्टर, हाइयर, स्ट्रॉन्गर। क्यों पढ़े यार, क्यों उस पैटर्न को फॉलो करें जो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है यार हमें, सालाना हमें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। हम सर अपने पैटर्न को पकड़ेंगे, हम एग्जाम को पकड़ेंगे, हम एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे, हमें नहीं रोक सकता कोई एग्जाम को क्वालिफाई करने से। आप बताइए सर, सारी की सर क्वेश्चन एक एक करके डिस्प्ले पर दिखाई देते तो और आंसर में नहीं नहीं सर ये कारा करा दिया है रूपम रानी जी, आपको डेली आना पड़ेगा मैम। अब मैं उन विद्यार्थियों को एंटरटेन करूंगा ही नहीं, जो साल में एक बार आते हैं और बोलते हैं सर ये क्या पढ़ा रहे हो आप, कल का पढ़ाइए पहले। सर मैंने कल पूरा का पूरा इसे पढ़ा है, आप खुद देख रहे हैं बच्चे कैसे जवाब दे रहे हैं। मैम आपको डेली आना पड़ेगा मैम क्लास लेने के लिए, अगर आप डेली नहीं आएंगी तो आपको ये दिक्कत रहेगी, ठीक है। सब याद हो गया सर, ये सब रिवाइज हो गया। चलिए ये सब याद है आपको, ये सब रिवाइज है। आज ये क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे, कल पीडीएफ में क्वेश्चंस नहीं थे, आज ये क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। इसकी भी आप निरंतर प्रैक्टिस करेंगे, प्रयास करेंगे। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। कल हमने ये सब चीजें पढ़ ली थी अपना पूरा का पूरा, कल ये सभी चीजें हमने पढ़ ली थी बहुत अच्छे से, बहुत विस्तार पूर्वक। मुझे नहीं लगता कि अगर आगे से इससे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हमें कोई डरा सकता है इस क्वेश्चन से, या फिर कोई अब हमें हो हल्ला करके पढ़ा सकता है और बोल सकता है ये देख ये है ओलंपिक। चलिए सर समर ओलंपिक के बारे में यहाँ तक हो गया था, ये वाली स्लाइड हो गई थी, ये भी हो गई थी। आज हमें पढ़ना है भारत और ओलंपिक के बारे में। कॉपी पेन निकाल लीजिए, कॉपी पेन खोल लीजिए, इससे बेहतर कुछ नहीं होगा, इससे अच्छा कुछ नहीं होगा आपके जीवन में। भारत और ओलंपिक के बारे में आज जानिए इस कक्षा में, इस क्लास में। साथ साथ टेस्ट दीजिए, खुद को मजबूत कीजिए। क्या याद रखिए, सिटिस, एल्टस और लास्ट में एक वर्ड था फ्रूट, फ्रूटिस करके एक वर्ड था। फ्रूटिस का अर्थ है स्ट्रॉन्गर, एल्टिस का, एल्टिस मतलब एल्टीट्यूड, उसका अर्थ है हायर, और सबसे पहले का जो सिटस था उसका अर्थ है फास्टर। क्लियर? देखिए सर वो बोल रहा है इंडिया और ओलंपिक के संबंध में भारत और ओलंपिक का इतिहास क्या है। वो कहता है कि भारत का पहला खिलाड़ी जिसने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया, उसने पार्टिसिपेट किया था नाइनटीन्थ सेंचुरी में, सन 1900 में। 1900 में सबसे पहले भारत के एक खिलाड़ी ने पार्टिसिपेट किया था, मगर वो भारतीय नहीं था, वो एंग्लो इंडियन था, वो आंग्ल भारतीय था। क्या था वो? एंग्लो इंडियन था, वो आंग्ल भारतीय था। सवाल देखो एग्जाम में क्या आएगा, सवाल आएगा कि पहले खेल जिसमें ओलंपिक मतलब ओलंपिक्स के पहले खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ी जो कि एक एंग्लो इंडियन था, जो कि एक आंग्ल भारतीय था, उसका नाम बताइए। इस प्रकार से सवाल आपसे पूछ सकता है भाई एग्जाम में, ठीक है। इस प्रकार से आपसे सवाल पूछ सकता है एग्जाम में, ध्यान से पढ़िएगा। भारत ने पहली बार 19वीं शताब्दी में पेरिस में हुए ओलंपिक में भाग लिया था। यहां पर देश का प्रतिनिधित्व एक एंग्लो इंडियन नॉर्मन प्रिचर्ड द्वारा किया गया था। व्यक्ति का नाम क्या है? नॉर्मन प्रिचर्ड। सवाल एग्जाम में क्या आएगा, वो आंग्ल भारतीय का नाम बताइए, वो एंग्लो इंडियन का नाम बताइए जिसने भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया था, भारत की तरफ से भाग लिया था 19वीं शताब्दी नाइनटीन्थ सेंचुरी पेरिस ओलंपिक के अंदर। क्लियर? नॉर्मन प्रिचर्ड नाम है। चल आप नॉर्मन बोरलैग याद रख लो यार, हरित क्रांति के जनक, तुम्हें क्यों दिक्कत हो रही है? मेरा नाम चेतन है, चेतन भगत जी का नाम भी चेतन है। अगर चेतन नाम से दोनों ठीक हो जाएंगे तो दिक्कत क्या है? आप नॉर्मन प्रिचर्ड को छोड़ो, आप नॉर्मन बोरलैग याद रख लो। आप क्या टिक करोगे पेपर में? नॉर्मन बोरलैग मत कर देना सच में, कहीं नॉर्मन बोरलैग ही लगा दो जोश जोश में। कह रहे उसका नाम भी टीना है, उसका नाम भी टीना है, तो मेरी वाली टीना कौन सी है? तुम्हारी वाली टीना वही है जिसे तुम जानते हो भाई। कहीं तुम पड़ोसी की टीना को भी घर लिया हो कि सर ने यह समझाया था कि तेरा नाम भी टीना है, उसका नाम भी टीना है, दोनों व्यक्ति एक है, तो दोनों टीनाओं एक हो जाओ तुम। ऐसे नहीं बोल रहा हूं मैं, बोल रहा हूं कि व्यक्ति का नाम सेम है।
ठीक है, नॉर्मल प्रिचर्ड को याद रख लीजिए तो भी एग्जाम में नॉर्मन ही टिक होना है। अगर आप नॉर्मन बोरलैक को याद रखेंगे तब भी नॉर्मन प्रिचर्ड ही टिक करना। ये टीना वाले एग्जाम्पल से ज्यादा अच्छा याद रहेगा तुम्हें जीवन भर। अब क्लियर, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले भारत ने पार्टिसिपेट कब किया? 19वीं शताब्दी में। खिलाड़ी का नाम क्या था? नॉर्मन प्रिचर्ड। किससे बिलोंग करते थे? एंग्लो इंडियन थे, एक आंग्ल भारतीय थे। साथ साथ ये भी याद रखिएगा ओलंपिक कहाँ करवाए गए थे? पेरिस में कराए गए थे, जो कि फ्रांस की राजधानी है। ऐसा कोई विद्यार्थी है जिसने एंग्लो इंडियन का अर्थ नहीं पता? नहीं पता तो लिख लीजिए, कॉपी पेन लेकर बैठिए। ठीक है, क्या रहेगा अर्थ? सर जम्मू कश्मीर और लद्दाख में क्लास करा दीजिए। अच्छा, जम्मू कश्मीर और लद्दाख पर एक क्लास करा दीजिए। ठीक सर, मैं करा दूंगा, आप बेफिक्र रहिए। ठीक है, ध्यान दीजिए, ध्यान से सुनिए। एंग्लो इंडियन कौन होता है? सर एंग्लो इंडियन वो व्यक्ति होता है जिसकी माता भारतीय हो। एंग्लो इंडियन कौन होता है? जिसकी माता भारतीय हो और पिता संबंध रखता हो यूरोप से। जिसकी माता भारतीय हो और पिता संबंध रखता हो यूरोप से, उनकी संतानों को कहा जाता है एंग्लो इंडियन, आंग्ल भारतीय। दोबारा लिख लीजिए अगर नोट करना है तो। जिसकी माता भारतीय हो, पिता संबंध रखता हो यूरोप से, उनकी संतानों को कहा जाता है एंग्लो इंडियन, आंग्ल भारतीय। कहां लिखी है परिभाषा? भारत के संविधान के आर्टिकल नंबर 366 के भाग 2 में। भारत के संविधान के अनुच्छेद 366 के भाग 2 में एक परिभाषा लिखी हुई है एंग्लो इंडियन की, आंग्ल भारतीय की। क्लियर? एंग्लो इंडियन का अर्थ समझ आ गया, नॉर्मन प्रिचर्ड के बारे में समझ आ गया, पेरिस ओलंपिक के बारे में समझ आ गया, एंग्लो इंडियन के बारे में समझ आ गया, सबसे पहली बार भारत ने कब पार्टिसिपेट किया ओलंपिक में उसके बारे में समझ आ गया। सारी स्टेटमेंट गलत है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखिए स्टेटमेंट क्यों गलत है। ये टॉपिक याद रखना है आपको, मगर स्टेटमेंट कैसे कॉन्ट्राडिक्ट करती है उसको आगे समझिए नेक्स्ट पॉइंट पर। आगे चलिए, आगे चलिए सर। वो कह रहा है नॉर्मन प्रिचर्ड जो है ना वो पार्टिसिपेट, अब यहां से समझिए, यहां से समझिए इस बात को। वो कह रहा है कि नॉर्मन प्रिचर्ड पार्टिसिपेट करने तो गए मगर भारत का ध्वज लेकर नहीं गए। आप बोलोगे भारत का झंडा तो बना नहीं था उस टाइम। अरे भावनाओं को समझो, फीलिंग्स को समझो। वो भारत की मेजबानी नहीं कर रहे थे, वो अकेले सिंगल पर्सन के हिसाब से खेलने गए थे वहां पर, वो किसी भी देश की वहां पर मेजबानी नहीं कर रहे थे। इस तरीके से अगर देखा जाए तो भारत ने 1900 ओलंपिक में भाग नहीं लिया था, भाग लिया था एक खिलाड़ी ने जो भारतीय मूल का था, एंग्लो इंडियन के आधार पे, मगर वो खुद ये कहता है कि मैंने भारत की तरफ से पार्टिसिपेट नहीं किया, ये याद रखिएगा। मगर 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 मगरमच्छ वाला मगर मगर मगरमच्छ वाला मगर ये कहता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जिसकी स्थापना करी गई अठारह सौ चौरानवे में, वो ये कहती है कि भाई भारत ने पार्टिसिपेट किया था। वो क्या कहती है? वो कहती है भारत ने ही पार्टिसिपेट किया था। तो क्या याद रखना है, भारत ने कब पार्टिसिपेट किया? 19वीं सेंचुरी में। खिलाड़ी का नाम क्या था? नॉर्मन प्रिचर्ड। वो खुद कहता है मैंने भारत को रिप्रेजेंट नहीं किया, मगर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी क्या कहती है? तूने किया है भाई रिप्रेजेंट।
और दो मेडल भारत के हिस्से में जोड़े गए, याद रखिएगा। आगे पढ़ लीजिए, पूरी कहानी लिखकर लाया हूं, वैसे तो मैं समझा भी देता हूं, मैंने समझा दिया भी है। नॉर्मन प्रिचर्ड ने व्यक्तिगत आधार पर उन्नीसवें के और 1900 के ओलंपिक में भाग लिया। उन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व नहीं किया, नहीं किया भाई, उन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व नहीं किया। हालांकि हम यह नहीं कह सकते कि भारत ने 19 के ओलंपिक में भाग लिया, क्योंकि नॉर्मन प्रिचर्ड व्यक्तिगत रूप से भाग लेने गए थे, लेकिन मगर मगरमच्छ वाला, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति उन दो रजत पदकों पर विचार करती है जो उनके द्वारा जीते गए और उन्हें भारत के पदक के रूप में मानती है। भारत के पदक के रूप में थे वो दोनों पदक, इसीलिए हम कहेंगे कब पार्टिसिपेट किया, 19वीं सदी में। अलग अलग सवाल बनेगा, कॉन्ट्रोडिक्ट स्टेटमेंट पे सवाल बनेगा, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर? सारे पॉइंट समझ आ गए? टेस्ट होगा तुम्हारा अभी तीन चार स्लाइड बाद टेस्ट होगा भाई, गर्दे खुल जाएंगे फिर, ध्यान रखना। आगे देखिए, भारत में ओलंपिक आंदोलन में समन्वय के लिए एक संगठन का निर्माण के बीज रखे गए। 1920 और 1924 के ओलंपिक में भारत के 1920 और 1924 के ओलंपिक में भारत की भागीदारी से संबंधित थे, जब सर दोरबजी टाटा ने संयुक्त भारत के ओलंपिक खेल को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल निकाय की आवश्यकता का सुझाव दिया। इसको ढंग से पढ़ लीजिए। वो कह रहा है कि जो सर दोरबजी टाटा थे ना, उन्होंने ये सजेशन दिया कि भारत में भी एक नेशनल ओलंपिक कमेटी का गठन करना चाहिए। 1920 और 1924 के ओलंपिक्स के समय पर यह बीज पड़े कि भारत में भी एक नेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना करनी चाहिए, राष्ट्रीय ओलंपिक आयोग का गठन करना चाहिए। इसकी मांग कौन कर रहा है, इसकी डिमांड कौन कर रहा है? सर, यहाँ पर आप देख सकते हैं सर दोरबजी टाटा के द्वारा ये सजेशन दिया गया और ये मांग की गई। क्लियर? आगे देखिए, आगे वो बताता है, आगे देखिए, आगे वो बताता है 1920 के खेलों के बाद इन खेलों में टीम भेजने वाली समिति की बैठक हुई और सर दोरबजी टाटा की सलाह पर doctor N G Nohran India मतलब वाईएमसीए के अध्यक्ष थे, ये शामिल हुए, इसमें आमंत्रित किया गया इन्हें भी। इसके बाद 1923-24 में एक अस्थायी अखिल भारतीय ओलंपिक समिति का गठन किया गया, जिसने फरवरी 1924 में अखिल भारतीय ओलंपिक खेलों, जो बाद में भारत का राष्ट्रीय खेल बन गया आ, खेल बन गया, का आयोजन किया। तो अखिल भारतीय ओलंपिक खेलों की अगर हम बात करें, यहाँ पे ऑल इंडिया ओलंपिक गेम्स की अगर हम बात करें, इसकी स्थापना कब की गई? इसकी स्थापना की गई 1923-24 में, याद रखिएगा, या फिर 1924 में, ठीक है। ऑल इंडिया ओलंपिक गेम्स की स्थापना 1924 में। एक बार रिवाइज कर लीजिए जल्दी से, टेस्ट होगा अभी पूरा का पूरा ये तुम्हारा। Eight athletes from this game were selected to represent India at 1924 Paris summer Olympic, ठीक है। इन खेलों के आठ एथलीट को 1924 के पेरिस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया था। उनके साथ प्रबंधक हैरी को बेक भी थे, ठीक है। उनके साथ प्रबंधक कौन थे? हैरी क्रो बक भी थे उनके साथ जो प्रबंधक थे। ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है भाई, याद रखिएगा, इन सारे पॉइंट से सवाल बनने के चांसेस है एग्जाम में, ठीक है। ये सारे पॉइंट जो आपकी स्क्रीन पर लिखे हुए हैं, इनसे सबसे ही एग्जाम में सवाल बनने के चांसेस है, ठीक है। तीन पहरा आपने पढ़ लिया है, तीन पेजेस आपने पढ़ लिए हैं, चौथा पेज आपकी स्क्रीन पर आ रहा है यहाँ पर। इसने भारत के खेलों में विकास और संस्थाकरण को गति दी और 1927 में भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किया गया। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की स्थापना कब की गई? 1927 में की गई, with Sir Dorabji Tata as its founding president and Doctor A G Noreen as a secretary. The same year it was formed 1927, the Indian Olympic Association was officially recognized by the International Olympic Committee. यहां तक का काम हो गया भाई, यहां तक का पढ़ लिया। फटाफट से कॉपी पेन खोल लो, टेस्ट हो रहा है भाई तुम्हारा, जल्दी से, ठीक है। जितने सवाल पढ़े हैं सर सारा टेस्ट हो रहा है, आप जल्दी से दोबारा से कॉपी पेन खोल लीजिए, फटाफट से अपने कॉपी पेन को खोल लीजिए। सारे सवालों को तुम्हारे सामने यहाँ पे टेस्ट के रूप में प्रस्तुत किया जाएगा। टेस्ट देने के लिए तैयार हो जाइए जल्दी से, शानदार तरीके से टेस्ट देने के लिए तैयार हो जाइए। बहुत जबरदस्त तरीके से यहाँ पर आपको अब टेस्ट देना पड़ेगा, ताकि टेस्ट से आपकी जो भाई साहब प्रैक्टिस है वो और अच्छी, वो और शानदार हो जाए और चीज़ें आपको थोड़ी लंबे समय तक यहाँ पर याद रह पाए अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए सर टेस्ट पे एक बार डिस्कशन कर लेते हैं कि टेस्ट में क्या क्या सवाल बनते हैं यहाँ पर। अब हमने तीन पेज चार पेज पढ़ लिए हैं, उन चार पेजों को हम टेस्ट में डिस्कस कर रहे हैं फटाफट से। सर पहला सवाल यहाँ से ये बनता है कि भारत ने पहली बार ओलंपिक में भाग कब लिया? भारत ने पहली बार ओलंपिक में भाग कब लिया? भारत ने पहली बार ओलंपिक में ओलंपिक में भाग कब लिया? भारत ने पहली बार ओलंपिक में भाग कब लिया? पहला सवाल। खिलाड़ी का नाम क्या था? प्लेयर का नाम क्या था? खिलाड़ी का नाम क्या था? प्लेयर का नाम क्या था जिसने भाग लिया? टोटल कितने मेडल प्राप्त हुए उसे? टोटल मेडल्स उसे कितने प्राप्त हुए? तीसरा सवाल। चौथा सवाल यहां बनता है, ऑफिशियल रूप से भारत ने कब भाग लिया? Official officially India participated in, officially India participated in, आधिकारिक रूप से भारत ने कब पहली बार भाग लिया? पार्टिसिपेटेड इन, आधिकारिक रूप से पहली बार भारत ने कब भाग लिया? इसके बाद सवाल बनता है सर आ, सर दोराबजी टाटा, सर दोराबजी टाटा की सिफारिश पर, की रिकमेंडेशन पर, की रिकमेंडेशन पर इंडियन ओलंपिक कमेटी की स्थापना हुई कौन से साल में, कौन से ईयर में? इंडियन ओलंपिक कमेटी की स्थापना हुई कौन से साल में, कौन से ईयर में इसकी स्थापना करी गई, इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई, ठीक है। सेक्रेटरी कौन थे भाई साहब? इंडियन ओलंपिक कमेटी के सेक्रेटरी कौन थे? इंडियन ओलंपिक कमेटी के सेक्रेटरी कौन थे? एक पॉइंट यहाँ पर ये भी बन जाएगा। सेक्रेटरी कौन थे सर? एक सवाल यहाँ पर ये भी बन जाएगा। एक सवाल और बनेगा sir, total number of players 1924 में कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? 1924 में number of players from India, Bharat के कितने खिलाड़ी थे जिन्होंने भाग लिया? चलिए जवाब दीजिए सर, जल्दी से फटाफट से जवाब दीजिए। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए जल्दी से, क्लास को एक बार लाइक भी कर दीजिए। सर देखिए, याद कराने का एक यही तरीका है, इसके अलावा कभी याद नहीं होगा, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। हम आपको ना, मैं ही कई बार आपको यूँ चीखम चीखी करके पढ़ा देता हूँ। वैसे मैंने तो बहुत अपने आप में बदलाव लाया है भाई, मैं बहुत स्लो पढ़ाता हूँ, बहुत शांति से पढ़ाता हूँ, बहुत काम डाउन तरीके से पढ़ाता हूँ और कोशिश करता हूँ चीज़ों को याद करवाऊँ, ये नहीं कि यार ताबड़तोड़ उड़ा दूँ, ठीक है, इसका ना सर ना पैर। मैं पूरी कोशिश करता हूँ यार चीज़ों को समझाऊँ, तुम्हें इतना समझाऊँ कि तुम जवाब देने में सक्षम हो पाओ। देखिए, भारत ने पहली बार भाग कब लिया? सन था नाइनटीन्थ सेंचुरी। उस खिलाड़ी का नाम क्या था भाई? नॉर्मन याद है मेरे को, नॉर्मन बॉर्लैक टिक करूंगा मैं तो। Tina equals to Tina equals to तुम्हारी टीना, ठीक है, जिसकी भी है भाई वो अलग चीज़ है। तो यहाँ पर नॉर्मल पिचर्ड अगर मुझे याद नहीं है तो मैं क्या टिक कर दूंगा? नॉर्मन पिचर्ड ही टिक कर देना, बॉर्लैक मत कर देना कहीं जोश जोश में। आगे है टोटल मेडल्स कितने मिले सर? दो मेडल्स मिले, ठीक है। भारत ने आधिकारिक रूप से पहली बार कब भाग लिया? 1920 में भाग लिया। सर ये 1920 का ओलंपिक हुआ कहाँ था? तो आप जवाब दोगे बेल्जियम में हुआ था सर। ये ओलंपिक कहाँ हुआ था? 1920 में बेल्जियम में हुआ था। सर दोराबजी टाटा के रिकमेंडेशन पे इंडियन ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई सर? 1927 में हुई, ठीक है। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई? अठारह सौ चौरानवे में। सेक्रेटरी का नाम आप बताओगे भाई, ठीक है, ए एन करके नाम मिल जाएगा, अगर नहीं याद आएगा तो ए एन करके आप टिक कर दोगे एग्जाम में। 1924 में पेरिस ओलंपिक में कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? आठ खिलाड़ियों ने, ठीक है। और इसकी हेड कौन कर रहे थे? वो ब्रू ब्रू करके नाम के व्यक्ति मिल जाएंगे आपको, ब्रू ब्रू करके नाम के व्यक्ति थे, वो इसकी यहाँ पर हेड कर रहे थे, वो यहाँ पे संभाल भी रहे थे, ठीक है। सर देखो यही तरीका है, केवल एक यही मेथड है जिससे हम चीज़ों को याद कर सकते हैं। अब याद रहेगा सर, अब मैं अब मैं खुद भी नहीं पलट रहा, देखो पीछे। पहली बार ओलंपिक में भारत के कितने खिलाड़ी, मतलब पहली बार ओलंपिक में भारत ने कब भाग लिया? सन 1900 में। खिलाड़ी का नाम क्या था सर? खिलाड़ी का नाम था नॉर्मन पिचर्ड। नॉर्मन पिचर्ड किस मूल का था? एक एंग्लो इंडियन था, एक आंग्ल भारतीय था। कितने मेडल जीते सर? दो मेडल जीते उसने। 1900 में ओलंपिक कहाँ करवाया जा रहा था सर? पेरिस में करवाया जा रहा था। इसके साथ साथ भारत ने आधिकारिक रूप पे कब, कब कब अपने खिलाड़ी भेजे? सन 1900 में भेजे। आ, सर दोराबजी टाटा ने क्या बोला? उन्होंने बोला कि भाई एक ऑल इंडिया ओलंपिक कमेटी बननी चाहिए। उनकी सिफारिश पर इंडियन ओलंपिक कमेटी की स्थापना करी गई 1927 में और आगे जाकर उसे मान्यता भी मिल गई इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। उसके सेक्रेटरी ए एन नाम के व्यक्ति बने। प्रेसिडेंट पहले कौन बने? पहले ऑल इंडिया ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट, इंडियन ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट बने सर दोराबजी टाटा। क्लियर। इसके साथ साथ और भी जो पॉइंट्स बनते हैं सर, हमने सारे के सारे निपटा दिए। ठीक है, याद हो गया? उम्मीद करूंगा सर चीजें आपको याद हो गई होंगी। नहीं याद हुई मैं गारंटी दे रहा हूं तुम्हें याद हो गई चीजें। ठीक है, क्लास को एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए, फटाफट से क्लास को एक बार लाइक भी कर दीजिए। वो ब्रू ब्रू नाम का व्यक्ति कौन सा था सर, अभी दिखाता हूं, ये देखिए। देखिए पहले तो ये देख लीजिए, ए एन ए जी लिखा है ना यहाँ पे, मैंने ए एन लिख दिया था। अरे याद है भाई, ए और एन यहाँ पर टिक हो गई चीजें, ए एन ए जी नॉरेन नाम के व्यक्ति टिक हो गए। एक और मैंने आपको बताया ब्रू ब्रू नाम का व्यक्ति, मेरी याददाश्त अच्छी दी है, देखो ये रहा क्रो बक, हैरी क्रो बक नाम का व्यक्ति था ना, इसे टिक करना था वो लास्ट में हमें कि 24 खिलाड़ी गए और मैनेजर कौन था उसका, हैरी क्रो बक नाम का व्यक्ति था। मेरे को ब्रू याद था, मैंने बोला भाई साहब याद है, याद है मेरे को चीजें। तो हैरी क्रो बक नाम का व्यक्ति था जो मैनेजर के रूप में गया था 8 खिलाड़ियों के साथ। निमट गया भाई साहब। भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं ओलंपिक के साथ हम। आज हमने पहली बार ये देखा होगा कि इसकी स्थापना 1927 में हुई थी। चलिए सर अगला पेज खोलेंगे, नेक्स्ट पेज पर आएंगे सर, अगले पेजों को अब आगे बढ़ाएंगे। अब आती है भारत की परफॉर्मेंस सर। भारत ने कुल मिला के कितने पदक जीते हैं, कितने गोल्ड हैं, कितने सिल्वर हैं, कितने ब्रॉन्ज हैं, पहली भारतीय महिला कौन सी थी, पहला भारतीय सिंगल खिलाड़ी कौन सा था, हॉकी में कितने मेडल जीते, कब जीते, किसको हराया, सब का सब डाटा लेकर आया हूं, पूरा का पूरा ए टू जेड। देख लेते हैं सर एक बार, खिलाड़ी के चित्र दिख रहे हैं यहाँ पर। देखिए सर एक चीज इसमें बढ़िया करके लाया हूं कि 2020 के खिलाड़ियों के नाम लेकर नहीं आया, उनका चित्र लेकर आया हूं सर। आप देख रहे हैं खिलाड़ी मीराबाई चानू आपको नजर आ रही है वेट लिफ्टिंग करते हुए। यहां पर आपको देख रहे हो फोटो कितनी जबरदस्त लाया हूं भाई। यहां पर आपको खिलाड़ी नजर आ रही है पीवी सिंधु, बजरंग पुनिया साहब यहां पर आपको नजर आ रहे हैं, बॉक्सिंग वाली लवलीना जी हो गई। इसके अलावा भाई साहब नीरज चोपड़ा साहब, सभी को लेकर आया हूं सर खिलाड़ियों को पूरे के पूरे। और भी खिलाड़ी हैं हम जानते हैं, 7 मेडल मिले हमें, हॉकी टीम पूरी ला नहीं सकता था इसीलिए। चलिए सर अब देखते हैं खिलाड़ी कौन सा और मेडल कौन सा। वो बोल रहा है 1928 से लेकर 1956 तक, 1928 से लेकर 1956 तक भारत को 6 ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करना था और भारत को हॉकी में लगातार 6 के 6 गोल्ड मेडल मिले। ठीक है, 1928 से लेकर 1956 तक भारत ने 6 ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया, भारत को कुल मिलाकर 6 के 6 गोल्ड मेडल पार्टी प्राप्त हुए हॉकी के अंदर। हॉकी के अंदर 1928 से लेकर 1956 में 6 गोल्ड मेडल प्राप्त हुए। इसका मतलब पहला गोल्ड कहां मिला था? 1928 में।
पहला गोल्ड कहां मिला था? पहला गोल्ड मिला था 1928 में। 1932 और 1936 के ओलंपिक में हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद सिंह, मेजर ध्यानचंद जी के साथ उनके छोटे भाई रूप सिंह भी आपको मिल जाएंगे हॉकी की टीम में खेलते हुए। उनके छोटे भाई का नाम क्या था? रूप सिंह नाम था। क्लियर? वो जो अपने भाई साहब बच्चे हैं विद्यार्थी, ये वाले, क्या नाम है, अल्फा वाले, रूप सिंह स्टेडियम भारत में कहां मौजूद है? जल्दी जवाब दीजिए। ठीक है सर जी, हॉकी में डंका बजता था तब इंडिया का। सर अभी अभी भी डंका बजता है भाई साहब, हमारा डंका हर क्षेत्र में बजता है, ये चीज़ याद रखिए, डंका पूरा बजता है सर आज भी। ठीक है, चलिए क्लास को एक बार शेयर कीजिए, क्लास को एक बार भाई लाइक वाइक भी कीजिए थोड़ा सा यार। चलिए क्लास को एक बार शेयर भी, क्लास को एक बार जल्दी से लाइक भी कीजिए शानदार तरीके से। अभी सर इसका पूरा का पूरा टेस्ट होगा, ये चीज ध्यान रखना। रूप सिंह, रूप सिंह स्टेडियम भारत में कहां पर मौजूद है? ग्वालियर में मौजूद है, बहुत बढ़िया। ठीक है, रूप सिंह जी कौन थे? रूप सिंह जी छोटे भाई थे मेजर हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी के। क्लियर, ग्वालियर मध्य प्रदेश में मौजूद है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं सर, वो बोल रहा है उन्नीस सौ बावन के जो ओलंपिक थे ना, जो हुए थे हेलसिंकी, हेलसिंकी कहाँ की राजधानी है? फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। तो फिनलैंड हेलसिंकी में जो ओलंपिक करवाए गए थे उसमें केडी जादव को, केडी जादव को ब्रॉन्ज मेडल मिला रेसलिंग में। भारत ने कुल मिला के छह गोल्ड मेडल जीते 1928 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक, 1956 तक। 1928 से लेकर 1956 तक भारत ने कुल मिला के छह गोल्ड मेडल जीते, मगर सारे के सारे टीम ने जीते, हॉकी टीम ने जीते। जो हमारे पास पहला इंडिविजुअल मेडल आया, एक सिंगल व्यक्ति का जो मेडल आया, वो आया सर उन्नीस सौ बावन में, जो ओलंपिक करवाए गए थे हेलसिंकी में, जो कि राजधानी है फिनलैंड की, फिनलैंड की हेलसिंकी है जी, आ, फिल आ, करवाए गए थे हेलसिंकी में। और वहां पर केदार केडी जादव नाम के व्यक्ति जो हैं हमारे खिलाड़ी हैं, ओलंपिक के खिलाड़ी, जो कि रेसलिंग में, किसमें लेकर आए हैं सर? रेसलिंग में, रेसलिंग में मेडल प्राप्त किया इन्होंने, ब्रॉन्ज मेडल। तो अगर इंडिविजुअल मेडल पूछ लिया जाए, ब्रॉन्ज मेडल सबसे पहले किसने जीता, तो केडी जादव। क्लियर, आगे चलते हैं सर। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ भी लेकर आया हूं कि केडी जादव ओलंपिक में व्यक्तिगत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी थे। ठीक है, क्लियर हो गया। सारे पॉइंट याद रखना, क्वेश्चन बनेंगे अभी, इस पे टेस्ट बनेगा पूरा का पूरा तुम्हारे सामने। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन ये है सर कि महाराष्ट्र जो है ना सर, वो एक समय रेसलिंग के लिए जाना जाता था। महाराष्ट्र जो है वो एक समय रेसलिंग के लिए जाना जाता था, और महाराष्ट्र में भी कोल्हापुर नामक स्थान, ठीक है, <clears throat> महाराष्ट्र उस समय Kolhapur was known as the city of wrestler. Maharashtra के कोल्हापुर को कहा जाता था सिटी ऑफ रेसलर, और यहाँ के रेसलरों को टाइटल दिया गया था केसरी का। आपसे एग्जाम में सवाल पूछ लिया गया कि महाराष्ट्र का वो कौन सा शहर है जिसे रेसलर्स की भूमि, रेसलर्स की धरती भी कहा गया है, और वहां के रेसलर्स को हम जानते हैं केसरी रेसलर के नाम से, या टाइटल उनको दिया गया है केसरी का टाइटल। तो आप क्या जवाब देंगे? कोल्हापुर के रेसलर। क्लियर, ये पॉइंट याद रखना इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र के कोल्हापुर को पहलवानों के शहर के रूप में भी जाना जाता है। पहलवानों को महाराष्ट्र में केसरी की उपाधि दी जाती है। ठीक है जी, आगे आइए सर, 1960 में ओलंपिक हुआ था रोम में। रोम कहाँ की राजधानी है? इटली की। वहां पर हॉकी में भारत को सिल्वर मेडल से संतुष्टि करनी पड़ी क्योंकि भारत को पाकिस्तान ने वहां पर पछाड़ दिया। क्लियर? अरे हम तो डेली हराते हैं, एक बार हरा दिया कोई दिक्कत नहीं है। तो पाकिस्तान ने भारत को हरा दिया, किस में हराया? हॉकी में हराया सर 1960 में। एक चीज और याद रखना सर, भारत का कोई भी नेशनल स्पोर्ट नहीं है, भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है। हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल नहीं है सर, क्योंकि भारत का कोई भी राष्ट्रीय खेल नहीं है। हॉकी राष्ट्रीय खेल है पाकिस्तान का, ये चीज याद रखिएगा, बेसिक इंफॉर्मेशन है, शायद आप सभी लोग जानते होंगे। तो भारत को 1960 में किसने हराया? सिल्वर मेडल से भारत को संतुष्ट होना पड़ा। हराया किसने? हराया सर हमें पाकिस्तान ने, सिल्वर मेडल जीता हमने। क्लियर? कहां पे हुए थे? रोम में हुए थे, इटली में। आगे है सर 1964 में भारत को दोबारा एक बार गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ, कहां पर? टोक्यो में। टोक्यो कहां की राजधानी है? जापान की। 1964 में भारत को एक बार दोबारा गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ, 1964 हॉकी के अंदर। उसके बाद 1968 में भारत को ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ सर। 1972 में भारत को ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ। 1980 में भारत को गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ मॉस्को के अंदर। क्लियर? ये सारे हॉकी वाले हैं भाई, याद रखिएगा, सारे हॉकी वाले हैं। Indian hockey team, Indian hockey team, Indian hockey team, Indian hockey team, Indian hockey team. यहाँ पे लिएंडर पेस को प्राप्त हुआ sir bronze medal table tennis में, ठीक है, नहीं लॉन्ग टेनिस में, टेबल टेनिस नहीं, टेनिस के अंदर लिएंडर पेस को हासिल हुआ कौन सा मेडल? लिएंडर पेस को हासिल हुआ सर ब्रॉन्ज मेडल। यहाँ पर आप देख सकते हैं कांस्य पदक उन्हें हासिल हुआ 1996 में एटलांटा में, ठीक है। सारे एक बार दोहरा लीजिए फटाफट से, कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें पढ़ना है सर, हम केवल पढ़ने वाले छात्र हैं, हम पढ़ने के लिए आए हैं। या एक बार आगे ले चलूं फिर टेस्ट ले लूं पूरा का पूरा, या दोहरा देता हूं। 1928 से लेकर 1956 तक भारत को कुल मिला के 6 स्वर्ण पदक प्राप्त हुए हॉकी में। 1952 में हेलसिंकी फिनलैंड में करवाए गए ओलंपिक में केडी जाधव को ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ रेसलिंग के अंदर। कोल्हापुर, कोल्हापुर जो कि महाराष्ट्र में एक मौजूदा जगह है, उसे हम कहते हैं धरती रेसलरों की, और वहां के रेसलरों को उपाधि दी गई है केसरी की। क्लियर। भारत को 1960 में पाकिस्तान ने रोम में हराया, पाकिस्तान ने भारत को रोम में हराया और भारत को संतुष्टि करनी पड़ी किस मेडल से? सिल्वर मेडल से। उसके बाद भारत को एक और मेडल प्राप्त हुआ, जैसे कि आपने देखा 1964 में फिर गोल्ड प्राप्त हुआ, 1968 में ब्रॉन्ज, 72 में ब्रॉन्ज और 80 में भारत को गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ। 6 वहां प्राप्त हो गए, 2 यहां प्राप्त हो गए, कुल मिला के भारत को 8 गोल्ड मेडल हॉकी में मिले हैं। क्लियर। 8 गोल्ड मेडल, 9वां, 10वां, 11वां और एक अब मिला है 12। कुल मिला के हमें हॉकी में 12 मेडल प्राप्त हुए हैं। क्लियर। ये क्वेश्चन पूछूंगा आपसे अभी। इसके बाद एटलांटा में एक ओलंपिक करवाया गया जिसमें 1996 में लिएंडर पेस को टेनिस में प्राप्त हुआ पहला टेनिस में प्राप्त होने वाला भारत को मेडल लिएंडर पेस ने जीता एटलांटा में ब्रॉन्ज मेडल। आगे चलिए सर, <clears throat> 2000 में करवाए गए सिडनी में ओलंपिक, जहां पे कर्णम मल्लेश्वरी जी को भारोत्तोलन में, वेट लिफ्टिंग में, जो कि भारत की पहली महिला थी, उन्हें प्राप्त हुआ क्या? उन्हें प्राप्त हुआ सर ब्रॉन्ज मेडल भारोत्तोलन में, वेट लिफ्टिंग में। उसके बाद सर सन 2004 में आर आर राठौर, मतलब ये राजवर्धन सिंह राठौर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, उन्हें सिल्वर मेडल प्राप्त हुआ डबल शूटिंग में, ठीक है। बीजिंग में भाई भारत को मेरे ख्याल से एक मेडल प्राप्त हुआ, कौन सा? अभिनव बिंद्रा जी को। एथेंस में सर हमें केवल ये राजवर्धन सिंह राठौर को सिल्वर मेडल प्राप्त हुआ था 2000 में, फिर 2004 में एथेंस आपने देख लिया। 2008 में सर बीजिंग में, बीजिंग में भारत को प्राप्त हुआ गोल्ड मेडल, जो कि अभिनव बिंद्रा जी को मिला, और ये भारत के पहले व्यक्तिगत व्यक्ति थे, सिंगल पर्सन थे जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। इसके बाद आता है सर अभिनव बिंद्रा जी हो गए शूटिंग में, विजेंद्र सिंह जी को बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ, और हरियाणा के सुशील कुमार जी को भी रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ। ये है 2008 का बीजिंग ओलंपिक, ठीक है। सर बीजिंग ओलंपिक तक का काम चल गया, यहां तक का टेस्ट ले लेता हूं फटाफट। तैयार है सभी लोग टेस्ट देने के लिए? क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए, क्लास को एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। देखिए सर अब मेरे पास ना दो तरीके हैं पढ़ाने के। एक ये तरीका है सर जिसे मैं स्टैटिक जीपे जीके में इंप्लीमेंट करूंगा, पढ़ाऊंगा टेस्ट लूंगा, पढ़ाऊंगा टेस्ट लूंगा। सर एक नया तरीका इन्वेंट किया है पॉलिटी पढ़ाने का, हिस्ट्री पढ़ाने का, इकोनॉमिक्स पढ़ाने का, ज्योग्राफी पढ़ाने का, और थोड़ा बहुत स्पेशल करंट पढ़ाने का। क्लियर? वो वाली क्लास चल रही है सर 12 बजे। आज दोपहर मैंने 12 बजे क्लास ली है पॉलिटी हिस्ट्री की, SSC exam by Exampur YouTube channel पर ही। इस क्लास को खत्म होने के बाद उसकी थोड़ी सी झलक देख लेना केवल। और कल दोपहर 12 बजे भी क्लास है सर, उसमें जो पढ़ाऊंगा पॉलिटी, उसमें जो पढ़ाऊंगा हिस्ट्री, उसमें जो पढ़ाऊंगा सर आपकी ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स। यहाँ पर सर static gk का पोर्शन है अपने पास। दो क्लासेस हो गई हैं सर यूट्यूब पे, आपको दोनों ही क्लास लेनी पड़ेंगी अगर पेपर क्वालिफाई करना है। आप भारत में किसी भी पेपर में जाकर बैठ जाना, आपके मुंह से मेरे लिए अपशब्द नहीं निकलेंगे सर। चाहे मेरे पढ़ाए किसी भी पेपर में बैठ जाइए सर, मेरे पढ़ाए 10 मिले चाहे 25 में से मिलेंगे सर, मैं उन टीचरों में से हूँ, मिलेगा सर। कहीं भी बैठ जाइए किसी भी पेपर में। अगर एनबीएस में मेरा पढ़ाया हुआ नहीं आया ना सर, पढ़ाना छोड़ दूंगा। अभी पेपर है सर 2 दिन बाद, मैंने एक क्लास नहीं ली एनबीएस की, मगर श्योरिटी से कहता हूँ माता रानी बस मेहर करना, पढ़ाया हुआ जरूर आएगा सर, मेरा पढ़ाया हुआ जरूर आएगा एनबीएस में। मैं श्योर हूँ 100% मेरी पूरी गारंटी है, ठीक है। याद हो गया सारा का सारा? फटाफट टेस्ट के लिए तैयार हो जाइए सर। नोटबुक बंद कर दीजिए फटाफट से भाई, नोटबुक किसी के लिए नहीं खुली होनी चाहिए। नोटबुक सर किसी की खुली नहीं होनी चाहिए, नोटबुक को कीजिए सबसे पहले बंद। सबसे पहला सवाल आता है सर, पहली बार भारत को फर्स्ट टाइम मेडल कब प्राप्त हुआ? First time medal in Olympic, Bharat को पहली बार मेडल कब प्राप्त हुआ ओलंपिक में, ठीक है। इसके बाद आता है सर 1928 से लेकर 1956 तक कितने मेडल प्राप्त हुए भारत को? मेडल्स पूछ रहा हूं यहाँ पे, कितने मेडल्स प्राप्त हुए यहाँ पर भारत को ओलंपिक में। उसके बाद आता है सर उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में केडी जादव को केडी जाधव को कौन सा मेडल मिला? कौन सा मेडल मिला? कौन सा मेडल मिला सर केडी जाधव को, और कहां पर हुआ था ये ओलंपिक, और कहां हुआ था? दो सवाल हैं सर, याद रखिएगा, ठीक है। तीन सवाल हो गए सर। 1960 में भारत को सिल्वर मिला, गोल्ड किसे मिला? भारत को सिल्वर मिला 1960 में, भारत को सिल्वर मिला, गोल्ड किसे मिला? गोल्ड किसे मिला? सर हॉकी की बात कर रहा हूं मैं, हॉकी स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूं यहां पे, ठीक है। इसके बाद आता है सर 1980 में मॉस्को में ओलंपिक हुए, और कहां पर हुए सर? मॉस्को में। भारत को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ हॉकी में? भारत को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ हॉकी में? कौन सा मेडल प्राप्त हुआ हॉकी में? हॉकी आप समझ रहे होंगे मेरे ख्याल से, आगे लिखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसके बाद सर सवाल आता है 1996 में एथेंस में, 1996 में एथेंस में भारत को टेनिस में कौन सा मेडल मिला और किसने जितवाया? कौन सा मेडल, कौन सा मेडल और किसने, कौन सा मेडल और किसने सर? तीसरा पॉइंट हो गया सर, एक सवाल और आ गया। आगे आता है सर पहली महिला भारत की, पहली भारत की महिला जिन्होंने मेडल जीता, पहली भारत की महिला जिन्होंने मेडल जीता। इसके बाद सवाल आता है सर सन 2008 में विजेंद्र सिंह जी को, विजेंद्र सिंह जी को किस कैटेगरी में और कितने वेट में, किस कैटेगरी में और कितने वेट में मेडल मिला, मेडल मिला, ठीक है। एक 2004 वाला भी पॉइंट बनता है ना, 2004 में भारत की तरफ से किसने जीता? एक यहाँ लिख देता हूँ भाई सवाल थोड़ा सा साइड में, मैं सोच रहा हूँ एक ही पेज पे काम चल जाए। 2004 में एथेंस में किसने जीता मेडल? एथेंस में किसने जीता? चलिए सर शुरू हो जाइए सर, फटाफट से जवाब देना शुरू हो जाइए, फटाफट से हथियार निकाल लीजिए, मतलब अपने कॉपी वॉपी को बंद कर दीजिए और जल्दी जल्दी जवाब दीजिए शानदार तरीके से एक साथ। एटलांटा में सर जी टेनिस में कांस्य है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार सर, ठीक है। क्रेजी जी अगर आप डेली नहीं आएंगे तो सर आप मत आइए सर, आप नहीं आ सकते डेली तो सर आप मत आइए। सर ये वो बच्चा है, मैं इनको एप्लीकेशन की तरह ट्रीट कर रहा हूँ सर, कि ये कल आए थे क्लास लेने यूट्यूब पे, ये आज भी आए सर। वो बच्चा चाहिए ही नहीं सर जो हफ्ते में एक बार आएगा, साल में एक बार, नहीं चाहिए सर। तुझे सही, तुझे भाई कभी समझ नहीं आएगा कि क्या पढ़ाया। क्लास कल वाली क्लास से संबंधित है, जुड़ी हुई है सर। आज कल फर्स्ट पार्ट था, सेकंड पार्ट है। आप नहीं आए थे कल सर, आप बेशक जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है sir. Thank you so much sir आने के लिए, बने रहने के लिए। माफ़ी चाहूँगा सर कोई गलती हुई हो। अगर आप पढ़ना चाहते हैं मुझसे, आप कल की क्लास लेकर आइए, फिर आज की क्लास देखिए, फिर आपका कोर्स कंप्लीट होगा, अदरवाइज नहीं होगा सर, कोई हो ही नहीं सकता सर। सर जी हमारी भी शादी करवा दो, बहुत परेशान है, बहुत परेशान है, शादी करवा दो। और भाई ये कौन सा, मैं क्या पंडित लग रहा हूँ बे? कौन से लव गुज्जर जी, ये मतलब क्या चाह रहा है भाई ये? अबे भाई मैंने कौन सा पंडित का काम खोल लिया? क्लास को एक बार लाइक कीजिए फटाफट से, सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कीजिए। मैं तो भाई मैं तो कांप गया इसकी मतलब कमेंट देख के। क्या चाह रहे हो सर जीवन से? शादी सर, महिलाओं की संख्या 1020 चल रही है, 1000 पुरुषों पे कर लो आप, कौन रोक रहा है आपको शादी करने से? उन, पहला मेडल भारत को कब प्राप्त हुआ सर? हम सभी लोग जानते हैं 1928 में भारत को पहला मेडल प्राप्त हुआ, गोल्ड मेडल। कौन से खेल में प्राप्त हुआ सर? हॉकी में प्राप्त हुआ सर, ठीक है। 1928 से लेकर 1956 तक भारत को कितने मेडल प्राप्त हुए? 6 गोल्ड मेडल, ठीक है। उन्नीस सौ बावन में केडी जाधव को कौन सा मेडल मिला सर, और कौन से खेल में भी अगर वो पूछ जाए तो सर हम सभी लोग जानते हैं रेसलिंग की, और मेडल था सर यहाँ पे ब्रॉन्ज। कौन सा मेडल था सर? ब्रॉन्ज मेडल था, ठीक ठीक है। आवाज आ रही है ना? बहुत बढ़िया। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर कि फर्स्ट टाइम भारत को कब मेडल प्राप्त हुआ? पहली बार भारत को मेडल प्राप्त हुआ 1928 में, गोल्ड मेडल था हॉकी में। 1928 से लेकर 56 तक भारत को 6 गोल्ड मेडल प्राप्त हुए, हमने पढ़ लिया। केडी जाधव को कौन सा मेडल मिला सर? ब्रॉन्ज मेडल मिला था इन्हें। किसमें मिला था सर? रेसलिंग में मिला था। 1960 में भारत को सिल्वर मेडल मिला सर गोल्ड किसे मिला? पाकिस्तान को गोल्ड मेडल मिला सर। 1980 में मॉस्को में भारत को कौन सा मेडल मिला? गोल्ड मेडल मिला सर। एथेंस में भारत को उन्नीस सौ छियानवे में लिएंडर पेस ने दिलवाया टेनिस में, लॉन्ग टेनिस जो सानिया मिर्जा खेलती हैं उसमें मेडल मिला ब्रॉन्ज। भारत की पहली महिला जिन्होंने मेडल जीता उनका नाम कर्णम मल्लेश्वरी है। भारोत्तोलन में वेट लिफ्टिंग में मेडल प्राप्त हुआ ब्रॉन्ज मेडल। सन 2000 में ऑस्ट्रेलिया सिडनी में करवाए गए थे ओलंपिक। 2008 में विजेंद्र सिंह को 75 केजी कैटेगरी में बॉक्सिंग में मिला ब्रॉन्ज मेडल। क्लियर? कहाँ कौन सा मेडल मिला? 75 केजी कैटेगरी में मिला सर इन्हें, बॉक्सिंग में मिला ब्रॉन्ज मेडल। और यहां पर राजवर्धन सिंह राठौर, आर आर राठौर को, राजवर्धन सिंह राठौर की यहां पर हम बात कर रहे हैं, डबल शूटिंग में 2004 जो कि एथेंस में करवाए गए थे, वहां पर उन्हें कौन सा मेडल प्राप्त हुआ? Bronze medal. कौन सा मेडल प्राप्त हुआ सर? यहां पर इन्हें प्राप्त हुआ ब्रॉन्ज मेडल। क्या पूरी की पूरी चीजें याद रहेंगी या नहीं? क्लास को एक बार लाइक कीजिए, क्लास को एक बार शेयर कीजिए। बहुत बढ़िया, एटलांटा में कांस्य पदक जीता, सारे याद हो गए भाई, एटलांटा वाला भी याद हो गया, रिटायरमेंट भी याद हो गया, ठीक है। हेलो सर, विश्वास श्रीवास्तव जी, जो एक दिन आएगा भाई विद्यार्थी वो डेली आए क्लास लेने, अदरवाइज कुछ नहीं हो सकता। एक आधा सवाल और भी बनता है मगर अब दोबारा आगे जाकर ले लूंगा उन सवालों को, ठीक है। <clears throat> आगे जाके उन सवालों को ले लूंगा, आप फटाफट से आगे चलते हैं सर। कर्णम मल्लेश्वरी जी आपने देख लिया, वेट लिफ्टिंग पूरा का पूरा ये हो गया अपना। इसके अलावा हमने रोम ये वाला पूरा देख लिया, इसके अलावा हमने ये पूरा देख लिया था महाराष्ट्र वाला, कोल्हापुर वाला, सवाल ये बचते हैं अभी, ठीक है जी। इसके अलावा आपने रेसलिंग केडी जादव वाला भी देख लिया, ठीक है। अभी सर कुछ सवाल और बनेंगे, आगे जाकर वो बनेंगे। दस मीटर एयर पिस्टल आपने देख लिया यहाँ पर, दस मीटर एयर पिस्टल भी आपने यहाँ पर देख लिया सर, जो अभिनव बिंद्रा जी ने गोल्ड मेडल जीता, कहाँ पर? ये जीता बीजिंग ओलंपिक में। इसके अलावा हरियाणा के सुशील कुमार जी ने भी छियासठ केजी कैटेगरी में यहाँ पर कांस्य पदक जीता, मतलब ब्रॉन्ज मेडल। आगे आ जाइए सर, ये है 2012 के लंदन ओलंपिक। 2012 में लंदन ओलंपिक करवाए गए सर। यहाँ पर लंदन ओलंपिक के बारे में हम देख रहे हैं। 2012 में ओलंपिक कहाँ हुए थे? लंदन में। यहाँ पर ये जो दो दो तीन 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 लिखा है ना सर, ये रैंकिंग है। दो मतलब पोजीशन सेकंड हो गई तो सिल्वर मेडल, दो मतलब पोजीशन सेकंड हो गई मतलब सिल्वर मेडल, तीन मतलब पोजीशन थर्ड हो गई मतलब ब्रॉन्ज मेडल, एक मतलब पोजीशन फर्स्ट हो गई मतलब गोल्ड मेडल। एक तो ये याद रखिएगा, ठीक है, एक तो ये याद रखिएगा। डेली क्लास आठ बजे होती है और अगर आप पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं थ्योरी के हिसाब से और कुछ अलग हिसाब से, तो दिन में बारह बजे सीजीएल वाली क्लास चल रही है। सीएचएसएल के लिए भी इंपॉर्टेंट है, भारत में किसी भी अन्य स्टेट की आप तैयारी कर रहे हैं हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दोपहर बारह बजे, रात आठ बजे, दो class, same channel, SSC exam by Exampur YouTube channel. Clear?
ये दो मेडल प्राप्त नहीं हुए हैं, मेडल सिल्वर ही प्राप्त हुआ है मगर सेकंड पोजीशन है। ये तीन मेडल प्राप्त नहीं हुए हैं, पोजीशन थर्ड है और ब्रॉन्ज मेडल है। क्लियर। तो विजय कुमार जी के खिलाड़ी थे, शूटिंग में प्राप्त हुआ सर मेंस में 25 मीटर एयर पिस्टल में यहाँ पर प्राप्त हुआ। सुशील कुमार जी को यहाँ पर प्राप्त हुआ sir silver medal free style 66 KG में। गगन नारंग जी शूटिंग में प्राप्त हुआ सर इन्हें 10 मीटर एयर पिस्टल में। सानिया नेहवाल को प्राप्त हुआ सर बैडमिंटन में एक मेडल वुमेन सिंगल में। मैरी कॉम जी को प्राप्त हुआ सर बॉक्सिंग में वुमेन फ्लाई वेट में। योगेश्वर दत्त जी को प्राप्त हुआ रेसलिंग में मेंस फ्री स्टाइल में। कुल मिला के कितने प्राप्त हुए? दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। दो सिल्वर चार ब्रॉन्ज, कुल मिला के छह मेडल हमें प्राप्त हुए। किस किस ने जीता? विजय कुमार जी ने जीता। किस में जीता सर? शूटिंग में। सुशील कुमार जी ने जीता। किस में जीता? रेसलिंग में। गगन नारंग जी ने जीता शूटिंग में। सानिया नेहवाल जी ने जीता बैडमिंटन में। मैरी कॉम जी ने जीता बॉक्सिंग में और योगेश्वर दत्त जी ने जीता रेसलिंग में। रेसलिंग हो गया सर, ये रेसलिंग हो गया। सुशील कुमार जी ये रेसलिंग, ये बॉक्सिंग हो गया सर मैरी कॉम जी ठीक हो जाएगा ऑटोमेटिकली। सानिया नेहवाल जी बैडमिंटन ठीक हो जाएगा। विजय कुमार जी शूटिंग है, ये याद रखिएगा। सवाल एग्जाम में बन सकता है कि विजय कुमार जी ने कौन से साल में जीता था सिल्वर मेडल ओलंपिक में और किस खेल में, तो आपको जवाब देना पड़ेगा शूटिंग में सन 2012। कौन से ओलंपिक थे सर? ओलंपिक थे लंदन वाले, ठीक है। आगे आ जाइए सर, ये रहे सर अपने रियो दा जनेरियो वाले <clears throat> मतलब रियो में। रियो में सर भारत को कुल मिला के दो मेडल प्राप्त हुए थे। एक प्राप्त हुआ था पीवी सिंधु जी को सिल्वर मेडल और एक प्राप्त हुआ था साक्षी मलिक जी को यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल 58 केजी कैटेगरी में, ठीक है। 58 केजी कैटेगरी में रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल और पीवी सिंधु जी को वुमेन्स बैडमिंटन में सिल्वर मेडल। ये था सर यहाँ तक का रियो तक का ओलंपिक। अब एक बार जल्दी से समझ लीजिए टोक्यो वाला ओलंपिक, जल्दी से फटाफट से टोक्यो ओलंपिक और समझ लीजिए सर। ये रहा सर आपका टोक्यो ओलंपिक, लास्ट में टोक्यो ओलंपिक। सर कुल मिला के सात मेडल प्राप्त हुए हैं भारत को, कुल मिला के भारत को सात मेडल प्राप्त हुए हैं सर। और कैसे कैसे सर? गोल्ड प्राप्त हुआ है भारत को कौन से खेल में? तो जैवलिन थ्रो में। कौन से खेल में सर? जैवलिन थ्रो में प्राप्त हुआ है भारत को गोल्ड मेडल, ठीक है। और किसने जीता है? नीरज चोपड़ा ने। किसने जीता है सर? नीरज चोपड़ा ने जीता है। जल्दी बताइए कमेंट करके कितनी दूर तक फेंका है भाला नीरज चोपड़ा ने। इसके अलावा सर भारत को हॉकी में प्राप्त हुआ है ब्रॉन्ज मेडल, हॉकी में सर ब्रॉन्ज मेडल भारत को प्राप्त हुआ है, ठीक है। इसके अलावा सर भारत को बॉक्सिंग में लोवलीना जी ने जितवाया है ब्रॉन्ज।
लोवलीना जी ने जितवाया है कौन सा मेडल? ब्रॉन्ज मेडल जितवाया है सर 64 से लेकर 69 केजी कैटेगरी में। इसके अलावा सर आपने देखा बजरंग पुनिया जी को फोटो देखी थी आपने, बजरंग पुनिया जी का वहां पर आपने चित्र जीता देखा था, बजरंग पुनिया जी ने जीता है सर कौन सी केजी कैटेगरी में? 65 केजी कैटेगरी में। और कौन सा खेल खेला है? <clears throat> Wrestling में खेला है सर इन्होंने, और रेसलिंग में इन्हें प्राप्त हुआ है कौन सा मेडल सर? प्राप्त हुआ है इन्हें यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। इसके अलावा सर <clears throat> आपको मिल जाएंगे यहाँ पे रवि ढैया, रवि ढैया जी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे सर। सत्तावन केजी कैटेगरी में खेले हैं, 57 केजी कैटेगरी में। कौन सा खेल खेला है? खेल सर रेसलिंग ही खेला है इन्होंने भी, और मेडल प्राप्त हुआ है सर सिल्वर। इसके अलावा सर आपको मिल जाएंगे यहाँ पे पीवी सिंधु, पीवी सिंधु यहाँ पर आपको मिल जाएंगी सर। पीवी सिंधु ने यहाँ पर कौन सा मेडल जीता है सर? ब्रॉन्ज मेडल जीता है सर पीवी सिंधु ने। कौन सा खेल खेलती हैं? सब जानते हैं, बैडमिंटन खेलती हैं। और एक और खिलाड़ी मिल जाएंगे सर जिनका नाम है मीराबाई चानू, मीराबाई चानू नाम की खिलाड़ी मिल जाएंगी सर। वेट लिफ्टिंग में भारोत्तोलन में जीता है इन्होंने सिल्वर मेडल। वेट लिफ्टिंग में भारोत्तोलन में इन्होंने जीता है सर सिल्वर मेडल, ठीक है। ये पूरा का पूरा आपके सामने मौजूद है सर टोक्यो ओलंपिक सन 2020 वाले जो 2021 में करवाए गए, पूरा का पूरा टोक्यो ओलंपिक है सर। इंग्लिश अनिल सर और एक वो हरियाणा वाले पढ़ाते हैं अल्फा बैच में इंग्लिश, ठीक है सर जी। ये केजी पूछता है, याद करा दो सर, केजी पूछता है, केजी पूछता है। केजी में पूछा गया था, हरियाणा का एक पेपर हुआ था, वहां पूछ गया साक्षी मलिक का वेट कितना है। बच्चा बाहर आके खूब खूब कोसता है बच्चा बाहर आके, कह रहा एग्जामिनर ने क्या पेपर बना दिया, कह रहा सर फाड़ दिया पेपर, मतलब ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करता है बच्चा, कह रहा सर फाड़ू पेपर था, खतरनाक पेपर था सर, आतंकित कर दिया पेपर ने। अरे भाई तू पढ़ के गया है कि 58 केजी कैटेगरी में साक्षी मलिक जी ने रेसलिंग में मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल। वो तेरे से वेट नहीं पूछ रहा उनका कि जा मेजर करके आ, वो तेरे से पूछ रहा है कि इस कैटेगरी में मेडल जीता है। विद्यार्थी समझदार, विद्यार्थी सर इतना खुराफाती है अपने पास जिसकी कोई सीमा नहीं है, ठीक है। सारा याद हो गया सर? याद हो गया सारा सर? डेली ऐसे ही थ्योरी करा देना, हम डेली आएंगे। मैम अगर आप डेली आएंगे तो डेली थ्योरी हो जाएगी, अगर आप मैम हफ्ते में एक बार आएंगी तो फिर आपको एक बार थ्योरी मिलेगी, ठीक है। तैयार हो क्या? एक छोटा सा एक लास्ट में भी टेस्ट का करा दें क्या? अभी तो पाँच मिनट बाकी हैं, पाँच मिनट का एक टेस्ट और मार दें क्या सर? सारे मेडल्स पे मार दें एक बार टेस्ट शानदार तरीके से। एक बार टेस्ट अगर मार, टेस्ट में अगर इंटरेस्टेड है तो क्लास को एक बार लाइक कीजिए सर फटाफट से, क्लास को एक बार शानदार तरीके से शेयर कीजिए सर। अगर टेस्ट देने में इंटरेस्टेड है तो बताइए फटाफट से। सर रेसलिंग और बॉक्सिंग में क्या डिफरेंस है? मैम रेसलिंग का मतलब है कुश्ती, ये कुश्ती, ये पोजीशन, वो आपने मूवी देखी है सुल्तान, सुल्तान में जो किया था सलमान खान ने, वो क्या थी? वो कुश्ती थी मैम, वो कुश्ती थी, कुश्ती रेसलिंग थी, ठीक है। और अगर आप विजेंद्र सिंह जी को जानती हो, अगर आप जानती हो मैडम उस उनको क्या नाम है उनका, आ, वो कौन से बहुत फेमस खिलाड़ी हैं, मैं थोड़ा सा नाम स्किप कर रहा हूँ, मैरवतोला करके कोई खिलाड़ी है, मैं शायद अभी भी नाम मिस कर रहा हूँ उनका। अगर आप बॉक्सिंग, बॉक्सिंग आपने पंच देखा होगा ना, वो बॉक्सिंग पंच ग्लव्स पहनते हैं, वो बॉक्सिंग होती है मैम, ठीक है। रेसलिंग और बॉक्सिंग में ये अंतर है। वेट लिफ्टिंग मतलब वेट उठाना, वेट लिफ्टिंग मतलब वेट उठाना, तीनों में अंतर समझ आ गया। एक छोटा सा टेस्ट लास्ट में और कर लें, बहुत बढ़िया। आप कहाँ से लाइव आते हैं सर? सर एग्जामपुर से ही लाइव है सर। <clears throat> चलिए सर एक छोटा सा टेस्ट और कर लेते हैं सर, कैटेगरीज बांट लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। दो बना देता हूँ, पूरे पूरे लंबे चौड़े टेस्ट बना देता हूँ। 1928 केवल मैं ईयर लिखूंगा, 1928 मेडल, 1928 मेडल, 1928 से लेकर 1956 मेडल, कितने मेडल प्राप्त हुए? दूसरा सवाल, उन्नीस सौ बावन में मेडल किसे मिला? उन्नीस सौ बावन में किसे मेडल मिला? 1960 में भारत को, भारत को कौन सा मेडल? बस इतना ही लिख रहा हूं मैं, भारत को कौन सा मेडल, आप बस केवल जवाब देंगे, ठीक है। इसके अलावा सर 1980 मॉस्को में भारत को कौन सा मेडल, 1980 मॉस्को में भारत को कौन सा मेडल, ठीक है। केसरी कहाँ के खिलाड़ियों को बोलते हैं? केसरी प्लेयर्स, कौन से प्लेयर्स को केसरी बोला जाता है भारत में? इसके साथ साथ सर आ, सवाल और लीजिए, ये हो गए। इसके साथ साथ सर एक एक दो सवाल और पुराने भी डाल देता हूँ, वैसे नए नए भी बहुत सारे सवाल हैं। इसके अलावा ले लीजिए सर उन्नीस सौ छियानवे में एथेंस में किसने मेडल जितवाया भारत को, ठीक है। सन 2000 में भारत को महिला, वो भारतीय महिला का नाम बता दीजिए, भारतीय महिला, भारतीय फीमेल जिन्होंने मेडल जीता, खेल कौन सा था सर? सन 2004 में, सन 2004 में आ, कौन सा मेडल प्राप्त हुआ भारत को, कौन सा मेडल, ठीक है। 2004 तक का खेल हो गया सर। यहाँ आते हैं सर सन 2008 में, सन 2008 में सर आ, अपने अभिनव बिंद्रा जी को, अभिनव बिंद्रा जी को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ? इसके अलावा सर सुशील कुमार जी को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ, सुशील कुमार जी को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ? और एक और अपने थे यहाँ पर बॉक्सिंग के विजेंद्र सिंह जी, विजेंद्र सिंह। ये ओलंपिक कहाँ हुए थे सर? ये ओलंपिक हुए थे बीजिंग में। ये ओलंपिक कौन से है सर? बीजिंग वाले। इसके अलावा सर 2012 में हुए थे लंदन में ओलंपिक। लंदन में सर एक प्लेयर थे जिनका नाम मेरे ख्याल से विजय कुमार था, अभी हमने देखा था। विजय कुमार जी को कौन सा मेडल प्राप्त हुआ सर? इसके अलावा सर वहां पे जितने खिलाड़ी थे जिनके नामों को आप जानते थे उनकी आवश्यकता नहीं है, मुझे ऐसा लगता है ये। सुशील कुमार जी को यहाँ पूछ सकता है कौन सा प्राप्त हुआ, ठीक है। सुशील कुमार जी को दो सवाल यहाँ से बना दीजिए, विजय कुमार, सुशील कुमार। इसके अलावा आप जानते हैं बैडमिंटन की वो प्रसिद्ध खिलाड़ी, चलिए मैं लिख देता हूँ उनके बारे में भी। बैडमिंटन में किसको मिला?
बैडमिंटन में किसको मिला ये और बता दीजिए। तीन सवाल यहाँ से बन गए सर। 2016 में रियो में भारत को दो मेडल प्राप्त हुए सर, प्लेयर्स के नाम बता दीजिए वो कौन कौन से प्लेयर्स थे जिनको मेडल प्राप्त हुए। और सर 2020 जो टोक्यो में ओलंपिक करवाए गए उसमें भारत को कुल मिला के सात मेडल प्राप्त हुए, सेवन मेडल्स प्राप्त हुए खिलाड़ियों के नाम। बस हो गया सर पूरा का पूरा खेल, ठीक है। विजय कुमार जी शूटिंग, ये पूरा का पूरा सर ये खेल आपके सामने, सभी मेडल्स को हमने देख लिया सर। 2020, 1928 से लेकर 2020 सारे मेडल आज तक सर भारत को हॉकी में 12 मेडल प्राप्त हुए हैं कुल, जिसमें से 8 गोल्ड मेडल है, जिसमें से 8 गोल्ड मेडल है सर, तीन ब्रॉन्ज मेडल है सर और एक सिल्वर मेडल है, ये भी याद रखिएगा भाई, ठीक है। आठ गोल्ड, तीन ब्रॉन्ज और एक सिल्वर मेडल है, ठीक है। इसका जवाब दीजिए फटाफट से, बहुत शानदार तरीके से स्टैटिक कराते हैं। आ जाओ कृष्णा जी, बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है। <clears throat> भाई विनती है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता के जाना ये क्लास आपको कैसी लगी है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट कमेंट करके बताना ताकि मैं भी खुद को और उत्साहित मानूं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा थ्योरी की क्लास कराऊं, ठीक है। चलिए साथ साथ अल्फा बैच आप देख सकते हैं, अगर आप चाहते हैं अल्फा बैच में जुड़ना तो भाई आपके सामने स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है। इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिल जाएगी? पीडीएफ मिल जाएगी सर अपने एग्जामपुर ऑफिशियल एप्लीकेशन पे, डाउनलोड कर लेना अगर नहीं डाउनलोड की है तो। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत, जय एग्जामपुर कर विजय एग्जाम।